स्वागत है प्यारे बच्चों, आज हम दसवीं कक्षा के हिंदी विषय का नौवां पाठ रीढ़ की हड्डी यह देखेंगे। इस पाठ के लेखक का नाम है जगदीश चंद्र माथुर। रीढ़ की हड्डी यह एक एकांकी है। प्रस्तुत एकांकी के माध्यम से लेखक ने स्त्री के प्रति समाज की जो हीन मानसिकता है, उस पर करारा व्यंग किया है। नारी को स्वयं सबला होकर अपनी प्रगति करनी चाहिए। स्वयं के उद्धार के लिए उसे शिक्षित होकर सकारात्मक कदम उठाने चाहिए। प्रस्तुत एकांकी की पात्र उमा यह प्रयास करती है और घर पर उसे देखने आए लड़के को और उसके परिवार वालों को खरी खोटी सुनाकर उनकी रूढ़िवादी मानसिकता का पर्दाफाश करती है। उमा के घर पर उसे देखने के लिए गोपाल प्रसाद अपने बेटे शंकर के साथ आते हैं। उनके अनुसार लड़की को ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं होना चाहिए, उसे सिर्फ घर का काम एवं सिलाई का काम आना चाहिए, पेंटिंग, वाद्य बजाना और गाना गाना आना चाहिए। आखिर उसे घर ही तो संभालना है। वे उमा से तरह तरह के प्रश्न पूछते हैं। उनके द्वारा पूछे गए प्रश्नों से उमा गुस्सा हो जाती है और उनके बेटे की असलियत सभी के समक्ष खोलकर रख देती है। इससे अपमानित होकर गोपाल प्रसाद अपने बेटे के साथ वहाँ से चले जाते हैं। उमा नारी पर होने वाले अत्याचारों का विरोध करती है। उसके हृदय में स्त्री शिक्षा के प्रति सकारात्मक विचार है। वह स्वयं भी पढ़ी लिखी है। समाज के दकियानुसी विचारों पर प्रहार कर वह समाज के सामने खुद की एक मिसाल स्थापित करती है। तो चलो बच्चों, पाठ की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले इसमें दिए गए पात्रों के बारे में जान लेते हैं। उमा सुशिक्षित युवती, राम स्वरूप उमा के पिता, प्रेमा उमा की माँ, शंकर उमा को देखने आने वाला युवक, गोपाल प्रसाद शंकर के पिता, रतन राम स्वरूप का नौकर। यहाँ पर एक कमरा दिखाया गया है। अंदर के दरवाजे से आए हुए जो शख्स दिखाई दे रहे हैं वह अधेड़ उम्र के हैं। एक तख्त को पकड़े हुए कमरे में आते हैं। तख्त का दूसरा सिरा उनके नौकर ने पकड़ रखा है। रामस्वरूप जी कहते हैं, अबे धीरे चल, अब तख्त को उधर मोड़ दे, उधर। तख्त के रखे जाने की आवाज़ आती है। रतन कहता है, बिछा दे साहब। राम स्वरूप जरा तेज आवाज़ में कहते हैं, और क्या करेगा, परमात्मा के यहाँ अक्ल बट रही थी तो तू देर से पहुँचा था क्या? बिछा दूँ साहब, और यह पसीना किस लिए बहाया है? रतन हंसते हुए तख्त बिछा देता है। राम स्वरूप दरी उठाते हुए कहते हैं, और बीबी जी के कमरे से हारमोनियम उठाला और सितार भी, जल्दी जा। रतन हारमोनियम लेने जाता है। पति पत्नी तख्त पर दरी बिछाते हैं।
प्रेमा जो कि रामस्वरूप जी की पत्नी है, वह कहती है, लेकिन वह तुम्हारी लाडली बेटी उमा तो मुँह फुलाए पड़ी है। रामस्वरूप कहते हैं, क्या हुआ? प्रेमा कहती है, तुम्ही ने तो कहा था कि उसे ठीक ठाक करके नीचे लाना। रामस्वरूप कहते हैं, अरे हाँ देखो, उमा से कह देना कि ज़रा करीने से आए, ये लोग ज़रा ऐसे ही है, खुद पढ़े लिखे हैं, वकील है, सभा सोसाइटियों में जाते हैं, मगर चाहते हैं कि लड़की ज़्यादा पढ़ी लिखी न हो। प्रेमा कहती है, और लड़का? रामस्वरूप कहते हैं, बाप शेर है तो लड़का सवा शेर। बीएससी के बाद लखनऊ में ही पढ़ता है, मेडिकल कॉलेज में। कहता है कि शादी का सवाल दूसरा है, पढ़ाई का दूसरा, क्या करूँ मजबूरी है। रतन जो कि रामस्वरूप का नौकर है, वह दरवाजे पर जाकर धीमी आवाज़ में कहता है, बाबूजी बाबूजी। रामस्वरूप दरवाजे से बाहर झाँक कर देखते हैं, अरे प्रेमा वे आ भी गए, तुम उमा को समझा देना, थोड़ा सा गा देगी। रामस्वरूप मेहमानों का हंसकर स्वागत करते हैं, आइए आइए। बाबू गोपाल प्रसाद जो लड़के के पिता है वह बैठते हैं। रामस्वरूप जी कहते हैं, मकान ढूँढने में कुछ तकलीफ तो नहीं हुई? गोपाल प्रसाद जी खकार कर कहते हैं, नहीं, तांगे वाला जानता था, रास्ता मिलता कैसे नहीं। रामस्वरूप जी हंसकर लड़के की तरफ मुखातिब होकर कहते हैं, और कहिए शंकर बाबू, कितने दिनों की छुट्टियाँ है? शंकर कहता है, जी कॉलेज की तो छुट्टियाँ नहीं है, वीकेंड में चला आया था। रामस्वरूप कहते हैं, तो आपके कोर्स खत्म होने में अब साल भर रहा होगा। शंकर कहता है, जी यही कोई साल दो साल। रामस्वरूप जी कहते हैं, साल दो साल? शंकर हंसकर कहता है, जी एकाध साल का मार्जिन रखता हूँ। गोपाल प्रसाद जी जो कि शंकर के पिता है, वह अपनी आवाज़ और तरीका बदलते हुए कहते हैं, अच्छा तो साहब फिर बिजनेस की बातचीत हो जाए। रामस्वरूप जी चौंक कर कहते हैं, बिजनेस? हाँ, वो समझ जाते हैं और कहते हैं, ओह अच्छा, लेकिन ज़रा नाश्ता तो कर लीजिए। गोपाल प्रसाद कहते हैं, यह सब क्या तकल्लुफ़ करते हैं? रामस्वरूप हंसते हुए कहते हैं, तकल्लुफ़ किस बात का, यह तो मेरी बड़ी तकदीर है कि आप मेरे यहाँ तशरीफ़ लाए। गोपाल प्रसाद अपने लड़के से कहते हैं, क्यों, क्या हुआ? शंकर कहता है, कुछ नहीं। गोपाल प्रसाद कहते हैं, झुककर क्यों बैठते हो, ब्याह तय करने आए हो, कमर सीधी करके बैठो। तुम्हारे दोस्त ठीक कहते हैं कि शंकर की बैकबोन।
इतने में बाबू रामस्वरूप चाय की ट्रे लाकर मेज पर रख देते हैं। गोपाल प्रसाद जी कहते हैं, आखिर आप माने नहीं। रामस्वरूप चाय प्याले में डालते हुए कहते हैं, आपको विलायती चाय पसंद है या हिंदुस्तानी? गोपाल प्रसाद कहते हैं, नहीं नहीं साहब, मुझे आधा दूध और आधी चाय दीजिए और ज़रा चीनी भी ज़्यादा डालिएगा। शंकर खकार कर कहता है, सुना है सरकार अब ज़्यादा चीनी लेने वालों पर टैक्स लगाएगी। गोपाल प्रसाद चाय पीते हुए कहते हैं, सरकार जो चाहे कर ले, पर अगर आमदनी करनी है तो सरकार को बस एक ही टैक्स लगाना चाहिए। रामस्वरूप जी शंकर को प्याला पकड़ाते हुए कहते हैं, वह क्या? गोपाल प्रसाद कहते हैं, खूबसूरती पर टैक्स। रामस्वरूप और शंकर हंस पड़ते हैं। मजाक नहीं साहब, यह ऐसा टैक्स है जनाब कि देने वाले चूं भी न करेंगे। रामस्वरूप जोर से हंसते हुए कहते हैं, वाह वाह, खूब सोचा आपने। वाकई आजकल खूबसूरती का सवाल भी बेढब हो गया है। हम लोगों के ज़माने में तो यह कभी उठता भी न था। तश्तरी गोपाल की तरफ बढ़ाते हैं, लीजिए। गोपाल प्रसाद समोसा उठाते हुए कहते हैं, कभी नहीं साहब, कभी नहीं। रामस्वरूप कहते हैं, यही कि शादी तय करने में खूबसूरती का हिस्सा कितना होना चाहिए। गोपाल प्रसाद बीच में ही, यह बात दूसरी है बाबू रामस्वरूप, मैंने आपसे पहले भी कहा था, लड़की का खूबसूरत होना निहायत ज़रूरी है और जायज़ा। जन्म पत्र तो मिल ही गया होगा। रामस्वरूप हंसते हैं, मेज़ को एक तरफ सरका देते हैं, फिर अंदर के दरवाजे की तरफ मुंह कर जरा जोर से, अरे जरा पान भिजवा देना। उमा पान की तश्तरी अपने पिता को देती है। उस समय उसका चेहरा ऊपर को उठ जाता है और नाक पर रखा हुआ सुनहरी रिम वाला चश्मा दिखता है। बाप बेटे चौंक उठते हैं। गोपाल प्रसाद और शंकर एक साथ कहते हैं, चश्मा? रामस्वरूप जरा सकपकाकर कहते हैं, जी वह तो वह पिछले महीने में इसकी आंखें दुखने लग गई थी, सो कुछ दिनों के लिए चश्मा लगाना पड़ रहा है। गोपाल प्रसाद जी कहते हैं, पढ़ाई वढ़ाई की वजह से तो नहीं है कुछ? रामस्वरूप कहते हैं, नहीं साहब, वह तो मैंने अर्ज किया न। गोपाल प्रसाद हूँ कहते हैं और संतुष्ट होकर कुछ कोमल स्वर में कहते हैं, बैठो बेटी। रामस्वरूप उमा से कहते हैं, वहाँ बैठ जाओ उमा, उस तख्त पर, अपने बाजे वाजे के पास। उमा बैठती है।
गोपाल प्रसाद कहते हैं, चाल में तो कुछ खराबी है नहीं, चेहरे पर भी छवि है। हाँ, कुछ गाना बजाना सीखा है? रामस्वरूप कहते हैं, जी हाँ, सितार भी और बाजा भी। सुनाओ तो उमा एकाध गीत सितार के साथ। उमा सितार पर मीरा का मशहूर भजन मेरे तो गिरधर गोपाल गाना शुरू कर देती है। उसकी आंखें शंकर की झेपती सी आंखों से मिल जाती है और वह गाते गाते एक साथ रुक जाती है। रामस्वरूप कहते हैं, क्यों, क्या हुआ? गाने को पूरा करो उमा। गोपाल प्रसाद कहते हैं, नहीं नहीं साहब, काफ़ी है, आपकी लड़की अच्छा गाती है। उमा सितार रखकर अंदर जाने को बढ़ती है। गोपाल प्रसाद कहते हैं, अभी ठहरो बेटी। रामस्वरूप कहते हैं, थोड़ा और बैठी रहो उमा। उमा बैठती है। गोपाल प्रसाद उमा से कहते हैं, तो तुमने पेंटिंग वेंटिंग भी सीखी है? उमा चुप रहती है, कुछ भी नहीं बोलती। रामस्वरूप कहते हैं, हाँ, वह तो मैं आपको बताना भूल ही गया। यह जो तस्वीर टंगी हुई है कुत्ते वाली, इसी ने बनाई है और वह उस दीवार पर भी। गोपाल प्रसाद कहते हैं, हूँ, यह तो बहुत अच्छा है और सिलाई वगैरह? रामस्वरूप हंसकर कहते हैं, सिलाई तो सारे घर की इसी के ज़िम्मे रहती है, यहाँ तक कि मेरी कमीज़ें भी। गोपाल प्रसाद कहते हैं, ठीक, लेकिन हाँ बेटी, तुमने कुछ इनाम बिनाम भी जीते थे? उमा चुप रहती है। रामस्वरूप इशारे के लिए खांसते हैं, लेकिन उमा चुप है, उसी तरह गर्दन झुकाए। गोपाल प्रसाद अधीर हो उठते हैं। रामस्वरूप सकपकाते हैं। रामस्वरूप कहते हैं, जवाब दो उमा। गोपाल प्रसाद से हंसकर कहते हैं, जरा शर्माती है, इनाम तो इसने। गोपाल प्रसाद जरा रूखी आवाज़ में बोलते हैं, जरा इसे भी तो मुंह खोलना चाहिए। रामस्वरूप कहते हैं, उमा देखो आप क्या कर रहे हैं, जवाब दो न। उमा हल्की लेकिन मजबूत आवाज़ में कहती है, क्या जवाब दूँ बाबूजी, जब कुर्सी मेज़ बिकती है तब दुकानदार कुर्सी मेज़ से कुछ नहीं पूछता, सिर्फ खरीदार को दिखला देता है, पसंद आ गई तो अच्छा है, वरना। रामस्वरूप चौंक कर खड़े हो जाते हैं और कहते हैं, उमा उमा। उमा कहती है, अब मुझे कह लेने दीजिए बाबूजी। गोपाल प्रसाद ताव में आकर कहते हैं, बाबू रामस्वरूप, आपने मेरी इज्जत उतारने के लिए मुझे यहाँ बुलाया था। उमा तेज आवाज़ में कहती है, जी हाँ, और हमारी बेइज्जती नहीं होती जो आप इतनी देर से नाप तोल कर रहे हैं। शंकर कहता है, बाबूजी चलिए। गोपाल प्रसाद कहते हैं, क्या तुम कॉलेज में पढ़ी हो? रामस्वरूप चुप हो जाते हैं।
उमा कहती है, जी हाँ, मैं कॉलेज में पढ़ी हूँ, मैंने बीए पास किया है, कोई पाप नहीं किया, कोई चोरी नहीं की और न आपके पुत्र की तरह लड़कियों के हॉस्टल में ताक झाँक कर कायरता दिखाई है। मुझे अपनी इज्जत, अपने मान का ख्याल तो है, लेकिन इनसे पूछिए कि ये किस तरह नौकरानी के पैरों में पड़कर अपना मुंह छिपाकर भागे थे। रामस्वरूप कहते हैं, उमा उमा। गोपाल प्रसाद खड़े होकर गुस्से में, बस हो चुका। बाबू रामस्वरूप, आपने मेरे साथ दगा किया। आपकी लड़की बीए पास है और आपने मुझसे कहा था कि सिर्फ मैट्रिक तक पढ़ी है। दरवाजे की ओर बढ़ते हैं। उमा कहती है, जी हाँ, जाइए, ज़रूर चले जाइए, लेकिन घर जाकर ज़रा यह पता लगाइएगा कि आपके लाडले बेटे की रीढ़ की हड्डी भी है या नहीं, यानी बैकबोन, बैकबोन। बाबू गोपाल प्रसाद के चेहरे पर बेबसी का गुस्सा है और उनके लड़के के रुलासापन दोनों बाहर चले जाते हैं। उमा सहसा चुप हो जाती है। तो बच्चों, यह पाठ यही समाप्त होता है। यह वीडियो देखने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर यह वीडियो आपको हेल्पफुल लगी तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नए वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए साथ में जो बेल आइकॉन दिया है उसे प्रेस करना ना भूलें।